नमस्कार, मैं हूं आलोक त्रिपाठी और आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के वरिष्ठ नेता और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी से। सर, आपका ईटीवी में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आलोक जी।
दो चरण हो चुके हैं मतदान के, किस तरफ जा रहा है ये चुनाव, क्या आपका अनुमान है?
दो चरण के चुनाव में साइकिल उड़ करके सैफई चली गई है और सीटों के अगर नंबर देखना हो आपको तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो नंबर हमारे 2017 में थे उससे दो नंबर चार नंबर बढ़ कर के मिलेंगे, उससे घटेंगे नहीं, क्योंकि हमारी केंद्र की प्रदेश की डबल इंजन की सरकार ने सबका साथ सबका विकास ही नहीं किया, सबको सुरक्षा ही नहीं दी, सबके लिए काम करते हुए जो उत्तर प्रदेश को कोरोना जैसे महामारी के बीच में गरीब कल्याण की योजनाओं का लाभ है सबको मिला है। हमारी सरकार ने कोई भेदभाव नहीं किया है, इसलिए जैसे सबको लाभ मिला वैसे सबका वोट भी मिल रहा है।
समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव <clears throat> बड़े आरोप लगाते हैं कि ये जो पूरा केंद्र की सरकार, यहाँ जितने भाजपा के नेता हैं, प्रधानमंत्री जी हैं, गृह मंत्री जी हैं, सब उत्तर प्रदेश में बहुत सारे और सरकारी संसाधनों का पहले से दुरुपयोग किया आचार संहिता लगने के पहले, और योजनाओं की बात करते हैं कि सारी उनकी योजनाओं का ही भाजपा जो है अभी लोकार्पण कर रही है, इस पे क्या कहेंगे आप?
देखिए, श्री अखिलेश यादव जी को जो सपना आया था कि वो 400 सीट जीत रहे हैं, जैसे 2014 में सपना आया था कि वो पूरे उत्तर प्रदेश की लोकसभा की सीटें जीत रहे हैं और देश में भी सपा की सरकार बनने वाली है, वो सपना जनता ने चूर चूर कर दिया। फिर 2017 में वह फिर 300 से ज़्यादा सीटें जीतने की बात कर रहे थे, सैंतालीस पे जनता ने समेट करके ला के रख दिया। अब 2019 में मैं कहूँ सांपनाथ, नागनाथ, न्योलानाथ सब एक साथ आ गए। उसके बाद एक ही लक्ष्य था कि मोदी जी को देश का प्रधानमंत्री बनने से फिर रोका जाए, लेकिन देश ने जान लिया कि ईमानदारी से देश की सेवा कौन कर रहा है, देशवासियों की सेवा कौन कर रहा है, और बेईमानी के लिए मोदी जी को कौन रोकना चाहता है, भ्रष्टाचार के लिए कौन रोकना चाहता है, तुष्टिकरण के लिए कौन रोकना चाहता है, दंगा गर्दी करने के लिए कौन रोकना चाहता है। तो लोगों ने समझ लिया। तो इक्यावन प्रतिशत वोट सपा बसपा के गठबंधन के बाद भी, चौंसठ सांसद इस बड़े गठबंधन के बाद भी भाजपा के खाते में आए और देश में हमारी 2014 से भी बड़े बहुमत से सरकार बनी। और इसके कारण से जो श्री अखिलेश यादव जी 2022 को लेकर के जो स्वप्न देख रहे हैं, उनका सपना मुंगेरी लाल का हसीन सपना रह जाएगा।
वो जो अपनी योजनाओं की बात करते हैं कि सब कुछ हमने किया था पिछली सरकार में और अब ये फीता हमारी योजनाओं काट रहे हैं, इस पे क्या कहना है?
देखिए, श्री अखिलेश यादव जी को पूरे साढ़े चार साल जब चुनावी पिकनिक मनाने का यानी चुनाव प्रचार का जब समय आया तभी वो दिखाई दिए, साढ़े चार साल दिखाई नहीं दिए। घर में बैठ करके ये योजना हमारी, ये योजना हमारी, ये योजना हमारी। अरे उन्होंने तो श्री मुलायम सिंह यादव जी की, मायावती जी के पहले की सरकार के समय की जो योजनाएं थीं वो भी अधूरी छोड़ करके गए थे। मायावती जी के समय जो योजनाएं शुरू हुई उनको भी अधूरी छोड़ करके गए थे। और उनके समय की जो श्री अखिलेश यादव जी के समय की, वो अब मुंगेरी लाल की तरह ही हसीन सपने देखते थे, हम ये करेंगे।
जैसे उन्होंने कहा, हम बाबा विश्वनाथ जी का धाम बनाने के लिए हमारी कैबिनेट, अरे जाओ ना फिर बाबा जी का दर्शन कराओ। हिम्मत नहीं पड़ रही, क्योंकि वहाँ दर्शन करने जाना पड़ेगा तो बगल में भी उनको दर्शन करने जाना पड़ेगा। तो वह सब झूठ बोलने की ऑटोमेटिक मशीन बन गए हैं। वह जो बोलते हैं उसे जनता स्वीकार नहीं करती। जनता जानती है कि जब अखिलेश यादव जी थे बिजली आती नहीं थी, और जब भाजपा आई तो बिजली जाती नहीं है। तो ये जो अंतर है, उनके समय में सड़कों में केवल गड्ढे ही गड्ढे थे, आज सड़कें गड्ढा मुक्त हैं। उनके समय कानून व्यवस्था ध्वस्त थी, आज कानून व्यवस्था दुरुस्त है। उनके समय एक जाति के लिए, एक संप्रदाय के लिए काम होता था, भाजपा के लिए सबका साथ सबका विकास, गरीब गरीब एक समान, किसान किसान एक समान, बेटी बेटी एक समान, हिंदू हो या मुसलमान। हमारे सरकार के समय में बिना भेदभाव के सेवा भी हो रही है, विकास भी हो रहा है और लोगों को दिख रहा है। इसके कारण हम फिर से 300 से अधिक सीटें जीत करके 10 मार्च को 11 बजे ही सपा बसपा कांग्रेस का 12 बजाएगी जनता, ये भरोसा रखिए।
ये आपका घोषणा पत्र आया, उसमें मथुरा को लेके कोई बात नहीं है, जबकि आप लोग बयान अक्सर आपके आते रहे कि मथुरा में भी हम लोग काम करेंगे, क्या बात है?
नहीं, देखिए, अयोध्या हो, चाहे काशी हो, चित्रकूट हो, विंध्याचल धाम हो या मथुरा हो या वृंदावन हो, हम तो सभी तीर्थ स्थलों का विकास हमारी प्राथमिकता है। अगर रामलला की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर बन रहा है, बाबा विश्वनाथ जी का धाम बनकर के तैयार हो गया है, माता विंध्यवासिनी के धाम का निर्माण हो रहा है, तीर्थराज प्रयाग का विकास हुआ है, चित्रकूट धाम का विकास हो रहा है, नैमिषारण्य का विकास हो रहा है, ऐसे तमाम हमारे जो तीर्थ स्थल हैं अगर उनका विकास हो रहा है तो मेरे कन्हैया की जन्मभूमि का विकास क्यों नहीं होना चाहिए? अब अगर विपक्षियों को कोई दृष्टि दोष हो गया है तो उसका इलाज मैं डॉक्टर आँख का हूँ नहीं, वो आँख के किसी अच्छे डॉक्टर से अपना इलाज करा लें तो उनको दृष्टि जो दोष है वो ख़त्म हो जाएगा। और अगर उनको लगता है कि हमने मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि को भव्य बनाने का तय किया है तो उनको लगता है कि हाँ, हमारे समय में जो विकास होना है वो विकास करने की जगह वो विकास करेंगे तो बोले ना आकर के आगे। हमारा लक्ष्य ये नहीं होता, हमारा लक्ष्य है कि हम सभी तीर्थ स्थलों का विकास करेंगे, जिसके आधार पर धार्मिक पर्यटन पर्यटक भी करोड़ों करोड़ की संख्या में आएंगे। मेरे प्रदेश के अंदर लाखों की संख्या में रोजगार का सृजन होगा, प्रदेश के अंदर अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी। लेकिन यह सब सोच नहीं सकते, या तो केवल तुष्टिकरण कब्रिस्तान की बाउंड्री बनाना सोच सकते हैं, मुस्लिम बेटियां ही मेरी बेटी बाकी सब दुश्मन है, इस प्रकार की बातें कर सकते हैं। देश के विभाजन का जो दोषी जिन मोहम्मद अली जिन्ना है उसको लौह पुरुष भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के बराबरी पर लाकर खड़ा करने का पाप कर सकते हैं। स्वयं बाबूजी श्री कल्याण सिंह जैसे महापुरुष कहिए, जिन्होंने श्री रामलला की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर निर्माण के लिए कार सेवकों पर, राम भक्तों पर गोली नहीं चलाऊंगा, लेकिन मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी रामलला के चरणों में जरूर चढ़ा दूंगा। और उन्होंने चढ़ा दिया, उनका निधन हो जाता है। ये श्रीमान जी उनको निधन के बाद भी श्रद्धांजलि नहीं देने गए, पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। ये तुष्टिकरण नहीं है तो क्या है? तो ऐसे तमाम कारण हैं जो मैं ये कह सकता हूँ कि इस प्रकार की जो बातें श्री अखिलेश यादव जी की हैं उन बातों में कोई दम नहीं है। भारतीय जनता पार्टी मजबूती से जनता की सेवा कर रही है, चुनाव लड़ रही है, चुनाव जीत रही है।
कर्नाटक से एक हिजाब को लेकर एक विवाद शुरू हुआ है जो पूरे देश में फैलता जा रहा है, उस पर लेके आपकी पार्टी का और आपका क्या मत है?
नहीं, हमारा स्पष्ट मत है कि हिजाब को लेकर के जो विवाद खड़ा किया जा रहा है वो एक सोची समझी एक तरह से इस देश के अंदर राजनीतिक साजिश करने का प्रयास किया जा रहा है, माहौल ख़राब करने का प्रयास किया जाता है। अगर कोई विद्यालय है और उस विद्यालय का कोई यूनिफॉर्म है और आपके बच्चे हों, मेरे बच्चे हों या किसी के बच्चे हों, विद्यालय में तो हम भी आप भी जब पढ़ने गए तो निर्धारित यूनिफॉर्म था, उसको पहन करके जाते थे। अरे विद्यालय अवधि में तो यूनिफॉर्म पहनना चाहिए और पहनना पड़ेगा, और विद्यालय अवधि समाप्त होने के बाद जिसको जो पहनना है घर में, परिवार में, बाजार में, कहीं पर किस प्रकार से रहना चाहता है, वहाँ विद्यालय का यूनिफॉर्म नहीं लागू होता है। लेकिन इसको मुद्दा बनाना, ये जो एक विशेष तौर से टुकड़े टुकड़े गैंग लगातार सक्रिय रहता है, जिससे सपा बसपा कांग्रेस का संरक्षण प्राप्त रहता है, लोगों की एक साजिश है, लेकिन इसका उन्हें नुकसान होगा, भाजपा को फायदा होगा।
आप पार्टी के बड़े नेता हैं, आपकी दिन भर सुबह से लेके और रात तक व्यस्तता रहती है, आपकी हर जिले से डिमांड आती है कि आप वहाँ पे जनसंपर्क ले जाएं, आप वहाँ पे प्रचार के लिए जाएं। ऐसे में आपको अपनी सीट पे कैसे वक्त निकालते हैं, कैसे जाते हैं वहाँ पे, या किसके सहारे आपने छोड़ दिया है उस सीट को प्रचार करने के लिए?
नहीं, देखिए, पूरे प्रदेश के अंदर जो हमारे भाजपा के प्रत्याशी खड़े हैं, कमल खिलाने के लिए प्रयास करते हैं, लेकिन सिराथू में मैं प्रत्याशी नहीं हूँ, कागज वाला प्रत्याशी मैं हूँ।
हम्म, जी।
बाकी तो वहाँ का हर कार्यकर्ता भाजपा का प्रत्याशी है, वहाँ का एक एक मतदाता भाजपा का प्रत्याशी है। चुनाव वही लोग लड़ रहे हैं।
मतलब मेरा कहने का यही था कि वही लोग आपके लिए चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ, निश्चित तौर से वही लोग चुनाव लड़ रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से चुनाव लड़ रहे हैं और विपक्ष की सारी जो कोशिश है उसको ध्वस्त करने का काम कर रहे हैं। मुझे विश्वास है, मेरा सिराथू विधानसभा जो परिवार की तरह मेरे लिए है और मेरा परिवार मेरा और अपने सिराथू का नाम ऊंचा करने का काम करेगा और जो सिराथू का सम्मान बढ़ाने की ज़रूरत है उस मामले में सिराथू पीछे नहीं।
पिछले बार हमने पश्चिम बंगाल चुनाव से पहले आपका साक्षात्कार किया था, उस समय हमने आपसे पूछा था कि आपका क्या आकलन है सीटों को लेके। यही सवाल मेरा उत्तर प्रदेश में भी आपसे है कि इस बार आपका क्या अनुमान है कि आपकी पार्टी की क्या स्थिति रहने वाली है?
देखिए, इस बार भी हम लोग 300 से अधिक सीटें जीत रहे हैं। जनता बिना मतलब हिचक के भारतीय जनता पार्टी का समर्थन कर रही है, क्योंकि लोग अब यह समझ गए हैं कि अगर हम कमल के फूल का बटन दबाएंगे तो एक गरीब का जीवन बदल देने का काम करेंगे, वो उसके जीवन में खुशहाली लाने का रास्ता साफ करने का काम करेंगे, उसको पक्का मकान देने का काम करेंगे, उसको शौचालय, रसोई गैस, आयुष्मान भारत कार्ड, सौभाग्य योजना का फायदा देने का काम करेंगे, गुंडों और अपराधियों और माफियाओं से मुक्ति पाने का काम करेंगे, दंगाइयों से मुक्ति पाने का काम करेंगे। लेकिन गलती से एक साइकिल का बटन अगर किसी ने दबाया तो उससे कोई अतीक अहमद, कोई मुख्तार अंसारी जैसे बड़े बड़े अपराधी, बहुत नाम लेने की आवश्यकता नहीं, एक अपराधी को जन्म देने का काम करेंगे, क्योंकि समाजवादी पार्टी अपराधियों को पैदा करने की फैक्ट्री है। इसलिए सपा को मतलब थोड़ा भी समर्थन बढ़ने का मतलब ये होगा कि हम अपराध की आग में उत्तर प्रदेश को झोंकने का काम करेंगे। इसलिए मतदाता बहुत समझदार है, इसलिए वो किसी अपराधी के संरक्षण करने वाली पार्टी का समर्थन नहीं कर रहा है, भाजपा का समर्थन कर रहा है।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आपको इस चुनाव के लिए बहुत शुभकामनाएं। ये थे केशव प्रसाद मौर्य जी, जो बता रहे थे कि उनकी पार्टी किस तरह से उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ रही है। कैमरामैन विजय के साथ मैं आलोक त्रिपाठी, ईटीवी भारत, लखनऊ।